आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है UP Academy for Civil Services में। आज ये पहला क्लास है यूपीपीएससी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो आरओ एआरओ परीक्षा होती है उसके एग्जाम की तैयारी का हिंदी का पहला वीडियो है। अब यहाँ दो सेट साथ साथ में चलेंगे, एक तो हिंदी और दूसरा जीएस। अब आप मुझसे लोग पूछेंगे कि पहले आप हिंदी क्यों पढ़ा रहे हैं, तो मैं ये बताऊंगा, देखिए अगर आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है तो मैं ऑलरेडी इस पर एक, अ, स्ट्रैटेजी बना चुका हूँ। 140 प्रश्न आते हैं प्रीलिम्स में, 140 प्रश्न आते हैं जीएस के और 60 क्वेश्चन आते हैं हिंदी के। अगर कोई आदमी थोड़ा सा स्मार्ट होगा तो स्मार्टनेस दिखाएगा और 60 क्वेश्चन में से 60 अटेम्प्ट करके 55 से 60 के बीच में नंबर लगेगा, वही आदमी सिलेक्शन पाएगा, ये बात की गारंटी है। अगर कोई भी समझदार आदमी होगा तो पहले वो किसको पढ़ेगा, हिंदी को पूरा रट डालेगा। अरे यार जो चीज़ सबसे आसान है उसको क्यों छोड़े, है कि नहीं। तो उसी लिए मैंने आज से ये शुरू किया है यूपीपीएससी के आरओ, आरओ और एआरओ एग्जाम के लिए। अब ऐसा नहीं कि ये इसी एग्जाम के लिए है, अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी की वीडियो के री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये, ये भी आप ही के लिए है। कोई 10 एग्जाम के लिए अलग से तैयारी वैयारी नहीं हो पाएगी, ना मैं कभी करता हूँ ना मैं आपसे कभी कहूँगा, और जो करवा रहे हैं वो सब बेवकूफ़ हैं या आपको बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समय नहीं बर्बाद करूँगा। ये basically R O A R O का जब आप सिलेबस देखेंगे तो उसमें प्रीलिम्स में 6 टॉपिक रहते हैं। फर्स्ट पेपर होता है 2 घंटे का, जिसमें क्या आता है, जीएस का 140 क्वेश्चन आ जाता है, उसमें रीजनिंग मैथ्स भी रहता है, वो एक अलग पार्ट है। लेकिन जो सेकंड पार्ट होता है कौन सा, हिंदी वाला, 60 प्रश्न आते हैं। 60 प्रश्न के 6 सेक्शन होते हैं। सबसे पहला सेक्शन होता है विलोम, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहला सेक्शन होता है विलोम, दूसरा सेक्शन होता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तीसरा श-, अ, सेक्शन होता है तद्भव तत्सम, फिर होता है विशेषण विशेष्य, और फिर होता है पर्यायवाची, और सबसे लास्ट में होता है क्या, एक और लास्ट सेक्शन है, वो क्या हो जाता है, वो हो जाता है अशुद्धि को शुद्ध करना, अशुद्धि जो अशुद्ध वाक्य है उसको शुद्ध करना या वर्तनी को शुद्ध करना आ जाता है। ठीक है, तो यहीं से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं आज से ऐसे ही पढ़ाऊंगा, ऑलमोस्ट डेली एक वीडियो आएगी। ये चीज़ की मैं अब आपको क्लियरिटी कह रहा हूँ कि पहले मैं आर ओ ए आर ओ के लिए मैक्सिमम जितने वीडियो हो सकते हैं मैं वो बना दूंगा। और अब ये तो नहीं है 200% गारंटी कि सब कुछ आ जाएगा, लेकिन हाँ 90% कोशिश होगी कि मैं वही दूंगा जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा आते हैं। 20 साल के पेपर को एनालिसिस करके मैं ये बना रहा हूँ। आपको अच्छा लगेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। साथ ही अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी एक बात याद रखिएगा, जो क्वेश्चन मैं पूछूंगा उसका जवाब आपको तत्काल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। अगर आप सही तरीके से चले तो मैं इन सब की एक लाइव क्लास भी आगे चल के बनाना शुरू कर दूंगा। चूंकि ब्लैक बोर्ड थोड़ा छोटा है, बड़ा हो जाएगा तो अपने आप बनना शुरू हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 5 टॉपिक हैं, याद रखिए। छठा टॉपिक मैं नहीं बना रखा है मैंने, क्यों? क्योंकि वाक्य शुद्धि, अशुद्धि और, अ, अशुद्धियों को क्लियर करना ये आसान है, आखिरी के 3 दिन में भी आप ये कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल देखिए उसकी बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है, वो मैं आपको बताऊंगा बीच बीच में, कभी कभी एक्स्ट्रा क्लास ले लेके, ठीक।
इसमें दो चीज़ें एक और हैं, शुरू करने से पहले मैं बता दूं। एक मुहा वो होता है मुहावरे एवं लोकोक्ति, वो यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया क्योंकि प्रीलिम्स के सिलेबस में नहीं है, साफ साफ मैं बता रहा हूँ, ठीक। लेकिन मेंस के सिलेबस में है और वो एक ऐसी चीज़ है मुहावरे एवं लोकोक्ति जो कि बिना उसके ना कुछ नहीं हो सकता। यूपी के हर एग्जाम में वो आता ही आता है। तो मैं यहाँ को पढ़ाने के बाद आपसे दो क्वेश्चन पूछा करूँगा लोकोक्ति एवं मुहावरे का, आपको जवाब देना होगा। जवाब देना ज़रूरी है, वरना मेरी वीडियो मत देखिएगा, ठीक है। लाइक वाइक मत करिए, मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता, लाइक करिए क्या कुछ मत करिए, लेकिन हाँ अगर आप एक टीचर समझ रहे हैं मुझे और आप पढ़ना चाह रहे हैं तो सही से जवाब दीजिएगा आज के बाद। जब डेली एक क्लास होगी तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। आइए, डेली विलोम के पांच शब्द। अच्छा, आप में से लोग सोचेंगे एक वीडियो में ही क्यों बना रखा है। देखिए, एक दिन में सब पढ़ डालिए कुछ नहीं होता, रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करिए। सिर्फ पाँच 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 विलोम, पांच अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, पांच तो तद्भव तत्सम, पांच विशेषण विशेष, पांच पर्यायवाची। मैं आपको पहले इन लोगों के मतलब समझाऊंगा, उसके बाद आज से स्टार्ट करूंगा। तो चलिए, सबसे पहला मैं आपको नीचे से शुरू करता हूं, यहां से तद्भव तत्सम। ध्यान से सुनिए, पहला ये है, उसके बाद मैं ऐसे वन बाई वन चलूंगा। तद्भव तत्सम में क्या है तद्भव तत्सम? बहुत लोग आपको बहुत सारी चीज़ें बताएंगे, मैं बस आपको एक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। तत्सम का मतलब, सम का मतलब संस्कृत, इतना याद रखिए। तत्सम का मतलब क्या होता है? संस्कृत। 400 बीसी पहले, 400 बिफोर क्राइस्ट, 400 बीसी के पहले अराउंड क्या हुआ, संस्कृत की ग्रामर बनी, जिसमें 16 माहेश्वर सूत्र बने। पाणिनि जी ने लिखा अष्टाध्यायी, उसमें 16 माहेश्वर सूत्रों के जिक्र किया उन्होंने। अयुण लिलरिक अयोंग अयोच है वरट लड़ अमंगल नम झभय गड़गस जौ गड़दस खप चटत चटतौ कपय सस्सर हल, 16 माहेश्वर सूत्र उन्होंने बनाए। उससे संस्कृत का ग्रामर बना और वो संस्कृत थोड़ी सी टफ थी, ध्यान से सुनिएगा, वो संस्कृत थोड़ी सी टफ थी, तो लोगों ने उसको क्या किया, अपने भाषा में थोड़ा सा आसान बनाया, तो भाषा बनी हिंदी। हिंदी किससे बनी? संस्कृत से। तो तत्सम का मतलब संस्कृत याद रखिए, बस एक लाइन में, और कुछ मत याद रखिए। तत्सम का मतलब संस्कृत और तद्भव का मतलब उसी से उद्भव हुआ, संस्कृत से उद्भव हुआ हिंदी का। तो ऐसे शुरुआत करते हैं हम लोग, चार चार पाँच पाँच वर्ड मैं बताऊंगा। जैसे अहिफेन, अहिफेन कहीं लिखा हो, अहिफेन को अगर आप, होता क्या था, देखिए संस्कृत एक बहुत ही बड़ी भाषा थी, बहुत ही थोड़ी सी टफ मानी जाती थी, साउथ इंडिया में अभी भी यूज़ होती है, लेकिन मतलब आप समझिए कि जब ये बनी, जो ग्रामर बनी तो थोड़ी सी टफ थी, उसको आसान लोगों ने कैसे बनाया, अपनी भाषा में थोड़ा सा उसमें कमी करके। तो जैसे अहिफेन था तो लोगों ने अफीम यूज़ किया हिंदी में। देखिए शॉर्ट हो गया ना, मतलब कि देहाती भाषा में बोलिए तो वो सब क्या है, तद्भव। अगर शुद्ध भाषा में संस्कृत में बोलिए तो वो है तत्सम। संस्कृत में अनर्थ, अनर्थ को हिंदी में क्या बोलेंगे? अनाड़ी। ये सारे वो वर्ड हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में कहीं ना कहीं आए हैं तभी मैं दे रहा हूँ। कोशिश करूंगा कि 15 से 20 या 30-40 क्लास में आराम से आपको वो सारे वर्ड्स मैं समझा सकूं, और आप इनको डेली देखिए। ऐसा नहीं कि आज आप देख के छोड़ दीजिए, एक नोट्स बनाइए, उस नोट्स में इसको रोज के रोज नोट डाउन करते रहिए। आप पाएंगे कि लास्ट में एग्जाम में यही आ रहे हैं, कुछ अलग से नहीं आते। जैसे पर्यायवाची तो सब आपको यहीं से मिल जाएंगे, इस बात की पूरी गारंटी, ये आपको यहीं से मिल जाएगा, ठीक। और इन सब में भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपसे गलती उलती नहीं होगी। तो अनर्थ का मतलब अनाड़ी। पहले क्या देखेंगे, पहले आप संस्कृत को याद रखिए। अंगुष्ठ, अंगुष्ठ मतलब अंगुष्ठ, अंगूठा, हिंदी में क्या बोल देते हैं? अंगूठा। देखिए अंगुष्ठ बोलना टफ हो रहा था, लोगों ने क्या बना दिया, ये अंगा को हटा के अंगूठा बना दिया। ये थी, तो ये टफ लैंग्वेज थी, ये आसान लैंग्वेज थी। अक्षर, कक्षा वाला जो छ था उसको बोलते हैं अक्षर। याद रखिए जहां कहीं भी कक्षा वाला छ दिखेगा वो क्या माना जाता है, तद्भव, तत्सम माना जाता है, सॉरी। उससे जब इधर हटाते हैं तो छ, च छ ज, ज छ वाला जो था अक्षर, अक्षर, ये क्या है, तद्भव। मतलब गलत सलत बोलिए तो तद्भव है, सही बोल दीजिए तो वो तत्सम है। अंगुली, अंगुली में ल में छोटी ही की मात्रा। हिंदी की एक खास बात याद रखिएगा, हिंदी में वर्ड को लिखते समय बहुत सावधानी रखिएगा। जब ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेंगे ना, तब आपको लास्ट में मैं बताऊंगा कि हर वर्ड में लिखने में गलती आप ना करें। जैसे अंगुली नहीं लिखा जाता, अंगुली लिखा जाता है, ठीक, यह आप याद रखिएगा। तो अंगुली है संस्कृत वर्ड, हिंदी में क्या बोलते हैं, अंगुली, ठीक। अगली आ जाइए, ये तो हो गया तद्भव तत्सम। तो तत्सम तद्भव का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब ऐसे मैं आगे रोज बताता चलूंगा, ठीक। ये वीडियो जरूर देखिएगा, अगला आप तभी समझेंगे जब आप इसको समझ पाएंगे, ठीक है। अगला देखिए, अब ऐसा नहीं है अगर आपको इसको याद होगा तो आप समझ लेंगे, लेकिन नहीं याद होगा तो आप देख लीजिएगा। विशेषण और विशेष्य, मैं बोलूँ यार वो एक काला घोड़ा है, मैं घोड़े की विशेषता बता रहा हूँ, तो वो देखिए काला घोड़ा है। जैसे मैं बोलता हूँ काला घोड़ा, किसकी विशेषता बता रहा हूँ, घोड़े की, ठीक। क्या विशेषता है, काला है। तो जो जिसकी मैं विशेषता बता रहा हूं उसको बोलते हैं विशेष। याद रखिए, जिस चीज़ की विशेषता बताई जाती है, जिस संज्ञा की, मैं किसकी बात कर रहा हूं, घोड़े की। घोड़ा कैसा है, काला है, तो घोड़ा क्या हो गया, विशेष, और काला क्या हो गया, उसका विशेषण। मतलब विशेषण का मतलब होता है विशेषता, और जिस चीज़ की विशेषता बताई जाती है वो होता है विशेष। आपको बस इतना याद रखना है बस। एक और चीज़ आपको याद रखनी है, ये मत भूलिएगा, इसी से अधिकतर चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं। आपको ये आता है तो आपसे गलती नहीं होगी, बस इसको याद रखिएगा। किसी भी संज्ञा में अगर प्रत्यय जोड़ दिया जाए, फिर मैटर फंसता है उपसर्ग प्रत्यय क्या है। उपसर्ग पहले लगता है, किसी भी वर्ड के पहले उपसर्ग लगता है, बाद में प्रत्यय लगता है। तो प्रत्यय कहाँ लगता है, पीछे। संज्ञा के बाद में अगर प्रत्यय जोड़ दिया जाए, संज्ञा में प्रत्यय जोड़ दिया जाए तो क्या बन जाता है, याद रखिए विशेषण बन जाता है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा। इसका मतलब, संज्ञा का मतलब आप देख पा रहे हैं विशेष, किसी भी विशेष में अगर प्रत्यय जोड़ दीजिए तो क्या बन जाता है, वो विशेषण बन जाता है। जैसे धर्म, धर्म एक शब्द है, संज्ञा है, इसमें क्या जी दिया, एक प्रत्यय, प्रत्यय लास्ट में जुड़ता है, याद रखिए उपसर्ग पहले लगता है, प्रत्यय अगर यहाँ पे अ लगा दिया जाए तो अधर्म हो जाएगा, वो उपसर्ग जोड़ा। लेकिन यहाँ धर्म और इक, इक क्या है, प्रत्यय है, प्रत्यय बाद में जुड़ता है, याद रखिए। बस इतना, मतलब कोई लोड ही नहीं लेना है, हिंदी से आसान कोई भाषा ही नहीं है, लेकिन इससे अच्छी और इससे स्कोरिंग भी भाषा कोई नहीं है। धर्म में एक जोड़ दिया, धार्मिक, ठीक। अब देखिए अधिकार, अधिकार में एक प्रत्यय जोड़िए और क्या बन जाता है, आधिकारिक। तो आधिकारिक क्या हो जाएगा, विशेषण। याद रखिएगा यही कॉन्सेप्ट, बस ये लाइन सबसे ज्यादा स्टार जोड़ के कर दीजिएगा। किसी भी संज्ञा में प्रत्यय जोड़ दीजिए तो विशेषण बनता है, या फिर विशेष में अगर प्रत्यय जोड़ दीजिए तो विशेषण बन जाता है। जैसे अपेक्षा, अपेक्षा में जोड़ दीजिए फिर से प्रत्यय तो क्या बन जाता है, अपेक्षित जोड़ दीजिए तो अपेक्षित बन गया। ऐसे ही आत्मा, आत्मा एक क्या है, संज्ञा है, इसमें एक प्रत्यय जोड़ दीजिए तो आत्मिक हो गया, हो गया। ऐसे ही आरंभ, आरंभ में अगर एक प्रत्यय जोड़ दीजिए तो आरंभिक। अब ऐसा एक प्रत्यय तो होता नहीं, बहुत सारे प्रत्यय होते हैं, तो याद रखिए संज्ञा में प्रत्यय जोड़ देंगे तो वो क्या बन जाएगा, विशेषण बन जाएगा। यही एक थंब रूल है। अच्छा, मुझे पूछा जाए तो मुझे बस इतना ही याद रहता है, संज्ञा में विशेष प्रत्यय जोड़ दीजिए विशेषण बन जाएगा, मैं वहाँ गलत नहीं करूँगा, ठीक। अब जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सही ही हो जाएंगे। तो ये है पहला तद्भव तत्सम, फिर है विशेषण विशेष। अब आ जाइए पर्यायवाची को लास्ट में करेंगे, पहले यहाँ देख लीजिए। विलोम का मतलब क्या होता है, जस्ट अपोजिट। अतिवृष्टि बहुत बारिश, अनावृष्टि, ये याद रखिएगा। यहाँ खास बात क्या है, जब आप विलोम को अपनी कॉपी में नोट डाउन कर रहे हो तो उसकी स्पेलिंग या कहिए उसकी जो, अ, लिखना है, जो कहाँ कौन सा वर्ड कहाँ पे लगना है, वो मत गलती करिएगा। अतिवृष्ट का अनावृष्ट, अपेक्षा मतलब मैं आपसे बहुत एक्सपेक्ट करता हूँ, अपेक्षा करता हूँ, उसका क्या है, उपेक्षा। अर्वाचीन का प्राचीन, याद रखिए अर्वाचीन का प्राचीन, ये इंपॉर्टेंट है इसीलिए मैं लिख रहा हूँ, ऐसा नहीं कि रेगुलर वर्ड में लिख रहा हूँ, ये वो वर्ड है जो एग्जाम में आए हैं और इंपॉर्टेंट है। अवलंब का होता है निरालंब, याद रखिए अवलंब का होता है निरालंब। और निर्जल का क्या होता है ये आपको बताना है, गलत मत बताइएगा। निर्जल का क्या होता है, आसान है इसलिए आप बता सकते हैं, ठीक। निर्जल का क्या होता है, जो होता है वो आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगला आ जाइए, ये पहली क्लास है इसलिए मैं ऐसे ही शुरू करूंगा। पर्यायवाची डेली आपको दो रटने हैं, सुबह से शाम भर में पंद्रह मिनट आपको इस वीडियो को देना है, पंद्रह मिनट में अपनी कॉपी में नोट कर लेना है। सिर्फ दो डेली के पर्यायवाची आपको रटने हैं, जैसे अमृत। अब अमृत को मैं कैसे रटता हूँ, मैं एक लाइन से एक दिन में एक पर्यायवाची को रटता हूँ, दस बार लिखता हूँ। याद रखिए किसी भी चीज़ को आपको याद करना हो ना तो दस बार कॉपी में लिख डालिए, आपको रट जाएगा। जैसे अमृत का क्या होता है, पीयूष अमीय अमी, पीयूष अमी अमी सोम सुधा सुरभोग, पीयूष अमी अमी सोम सुधा सुर भोग, ये हो गया अमृत का। आज इसको रट लिए। इसके साथ आप दूसरा रट लीजिए आग का, अग्नि का। अनल हुतासन पावक दहन कृशानु, अनल हुतासन पावक दहन कृशान। आग का क्या होता है? अनल हुतासन। इसको आपको रटना पड़ेगा, देखिए और कोई चारा नहीं है। मैंने भी रटा था, लगभग 100 से 150 मैंने रटे हुए थे। लोअर पीसीएस का एग्ज़ाम था, है ना, लोअर पीसीएस का मेंस का एग्ज़ाम था 2015 वाला, 24 अप्रैल 2016 को शायद पेपर था या 17 को, ऐसे ही था। 24 अप्रैल को पेपर था, उसका कभी हुआ था, रट के गया था, डेढ़ दो सौ रट के गया था मैं, ठीक है। ऑलमोस्ट सारे वहीं से आते हैं, कुछ अलग नहीं आता। तो अनल हुतासन पावक दहन कृशान, तरीका सिर्फ एक, एक दिन में दो से ज़्यादा पर्यायवाची मत रटिए। इसको अपनी कॉपी में लिख दीजिए और इसको 10 बार लिखिए। किसी भी चीज़ को याद करना हो तो उसको 10 बार कॉपी में लिख डालिए, रफ कॉपी में। उसके बाद कल सुबह उठ के फिर से एक बार लिख डालिए, वो आपको कभी नहीं भूलेगा, ठीक है। अब आ जाइए सबसे लास्ट, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़बरदस्त है, और ऐसा नहीं कि आप इसको रेगुलर पढ़ेंगे आप कंफ्यूज कर जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अनेक शब्दों के लिए जिसके टुकड़े ना हो सकें, याद रखिए जिसका टुकड़ा ना हो सके वो क्या है? अखंड। इसमें ये ऐसे लिखा जाता है। दूसरा, जिसका खंडन ना किया जा सके, याद रखिए जिसके टुकड़े ना जा सके, जिसके टुकड़े ना हो सके अखंड, जिसका खंडन ना किया जा सके अखंडनीय, और जिसके खंड हुए ही ना हो, याद रखिए जिसके आज तक खंड ना हुए हों, मतलब ये एक, एक फ्यूचरिस्टिक बात कर रहा है, एक आज की बात कर रहा है, जिसका खंड आज तक ना हुआ हो, अखंडित। तो तीन वर्ड हैं, तीनों के अलग वर्ड हैं, आपको उस हिसाब से याद रखना होगा। अब जो गाए जाने योग्य ना हो उसको बोलते हैं अगेय, जो ना गाया जा सके उसको बोलते हैं क्या? अगेय। ये हुआ आज का हिंदी का। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और सबसे ज़रूरी बात ये दो, अच्छा ये याद रखिएगा, पीसीएस का तो पेट है ये, अगर आपको मुहावरा आता है तो आप दुनिया का कैसा भी पीसीएस में 5 से 6 क्वेश्चन, पीसीएस मेंस में आपके 20 क्वेश्चन सही हो, 20 नंबर आपके फिर फोकट के हैं भाई, 20 क्यों 30 नंबर फोकट के हैं अगर आपको ये मुहावरा लोकोक्ति अच्छे से याद है, फोकट के 30 नंबर। ऐसे ही आर ओ ए आर ओ भी है। अंधा होना, अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है अंधा होने का क्या मतलब है, इस मुहावरे का मतलब क्या है, और अन्न जल उठना, इन दोनों मुहावरे का अर्थ आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है अगली क्लास से पहले। कल होगी इसकी अगली क्लास। कैसी लगी ये वीडियो ये भी जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करिए। देखिए लाइक वाइक से बहुत फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कमेंट इसलिए ज़रूरी है कि मुझे भी पता चलना चाहिए कि मेरे स्टूडेंट कैसे हैं पढ़ने में, ठीक है। Thank you so much. कैसा लगा ज़रूर।